Students, English question bank के सॉल्यूशन की सीरीज़ में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे इंग्लिश ग्रामर, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। स्टूडेंट्स, ये इस सीरीज़ का पार्ट 2 है। इससे पहले के पार्ट 1 में हमने 1 से लेकर 20 तक के इंग्लिश ग्रामर के फिलअप्स को डिटेल में समझ लिया था और अब हम कंटिन्यू करने वाले हैं 21 से। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप पहले उस वीडियो को देख लीजिए जो 1 से लेकर 20 तक का सोल्यूशन है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए अब हम समझते हैं 21 से। तो ये रहा हमारा 21 नंबर का क्वेश्चन, ये है हमारा 21। Okay, she was born and brought up blank space Ambala. Option हमारे सामने एट, इन, ऑन। तो स्टूडेंट्स का जो राइट आंसर होगा वो होगा इन। जी हाँ, she was born मतलब उसका जन्म हुआ था, and brought up in Ambala मतलब उसको अम्बाला में लाया गया। तो राइट आंसर हमारा इन होगा क्योंकि अम्बाला के पहले आपको इन लगा देना है। ठीक है, she was born and brought up in Ambala, पहला आंसर हमारा इन है। अब देखते हैं हम 22, the ball passed blank space his head. इसका जो राइट आंसर होगा वो ओवर होगा। जी हाँ, the ball passed over his head मतलब बॉल उसके सर के ऊपर से पास हुई, मतलब सर के ऊपर से गुजरी। अब याद रखिएगा, जब भी कोई चीज़ आपके सर के ऊपर से या किसी भी चीज़ के ऊपर से होकर गुजरती है, एक ओर से दूसरी ओर अगर जाती है ऊपर से होकर, तो हम वहाँ पर ओवर का यूज़ करते हैं। जी हाँ, ओवर का यूज़ करते हैं, इसलिए तो होता है ओवर ब्रिज। तो जैसे कि ये सर के ऊपर से कोई बॉल जाए, कोई पक्षी जाए, या घर के ऊपर से कोई प्लेन जाए, फ्लाइट जाए, वहाँ पर आपको ओवर लगाना होता है, तो ओवर राइट आंसर है। अब देखते हैं 23, he blank space walk fast when he was young, can, could में। इसका जो राइट आंसर है वो है कुड. अब could right answer इसलिए क्योंकि ये सेंटेंस पास्ट का है। He could walk when he was young, he could walk fast है, तो यहाँ पे फास्ट भी लिखा हुआ है, तो राइट आंसर हमारा कुड होगा क्योंकि देखिए पास्ट की एबिलिटी और कैपेसिटी को बताने के लिए हम कुड का यूज़ करते हैं और कैन का यूज़ हम करते हैं प्रेजेंट में, और मे का यूज़ तो पॉसिबिलिटी के लिए, परमिशन के लिए हम करते हैं, लेकिन मे तो यहाँ पे नहीं आएगा और कैन भी नहीं आएगा। राइट आंसर हमारा कुड है। ठीक है, तो 23 का could right answer है। अब आगे बढ़ते हैं 24, you blank stop smoking. इसका जो राइट आंसर है वो आएगा आपका मस्ट। जी हाँ, you must stop smoking मतलब कि तुम्हें स्मोकिंग छोड़ देना ही चाहिए। तो यहाँ पर 24 का राइट आंसर मस्ट है। अब जानते हैं हम 25, Mohan was fined blank space his misdeed. तो इसका राइट आंसर आएगा फॉर। जी हाँ, Mohan was fined for his misdeed.
Fine for his misdeed, तो राइट आंसर आपका 4 है। अब देखेंगे 26, तो 26 में Rohit prefers milk tea, right answer आपका 2 है, क्योंकि प्रेफर्स के साथ टू का यूज़ किया जाता है। जी हाँ, याद रखिएगा, प्रेफर मतलब किसी चीज़ को पसंद करना। Rohit prefers milk to tea मतलब कि रोहित जो है वो चाय से ज़्यादा मिल्क को पसंद करता है, ठीक है। तो राइट आंसर आपका 2 है, तो 2 लगा देना है आपको, प्रेफर के साथ यहाँ पे 2 का यूज़ करना होता है। अब देखते हैं 27, he died blank malaria, तो डाइड के साथ ऑफ का यूज़ करना होता है, तो यहाँ पे आपको ऑफ लगाना होगा। He died of malaria, died के साथ ऑफ का यूज़ करते हैं और सफ़र या सफरिंग के साथ फ्रॉम का यूज़ करते हैं, ठीक है। इस पॉइंट को भी आप नोट कर लीजिएगा, पॉइंट टू बी नोटेड। अब आ जाते हैं हम 28 पे, तो देखिए हमारा 28 नंबर का जो क्वेश्चन है, you can write blank with a pencil. अब पेंसिल तो नॉन लिविंग थिंग है, तो आप पेंसिल से लिख सकते हैं, तो यहाँ पर आपको विथ लगाना होगा। जी हाँ, you can write with a pencil. जब भी कोई काम किसी चीज़ को होल्ड करके किया जाए वहाँ पर आपको विथ का यूज़ करना होता है, और जब कोई काम कोई पर्सन खुद से करे तो वहाँ पर बाय लगता है, इसलिए सारे पैसिव वॉइस में बाय का यूज़ किया जाता है, लेकिन पेंसिल के बिफोर आपको विथ लगाना है, विथ राइट आंसर है। अब देखते हैं 29, the weather was cold but there was wind, तो राइट आंसर यहाँ पर आएगा नो विंड। जी हाँ, the weather was cold मतलब कि जो वेदर, जो मौसम था वो ठंडा था, but there was no wind, लेकिन कोई भी हवा नहीं थी, राइट आंसर नो है। 30 नंबर का, no sooner did the thief see the police he ran away, तो यहाँ पर आपको then लगाना है, क्योंकि नो सूनर के साथ THAN then का यूज़ किया जाता है। No sooner did the thief see the police then he ran away, तो नो सूनर के साथ then का यूज़ होता है, इसको भी आप नोट कर लीजिए। ये नो सूनर अगर सेंटेंस में आया है, नो सूनर, तो उसका पेयर बनता है then से, ठीक है, नो सूनर then होता है, तो ये नो में एक वो आएगा थोड़ी, ठीक है, तो no sooner than, then right answer है। क्लियर है ना स्टूडेंट्स? चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर जो कि हमारा 31 नंबर का, you not feel sorry for this mistake, तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका नीड। जी हाँ, you need not feel sorry for this mistake, आपको इस मिस्टेक के लिए सॉरी फील करने की ज़रूरत नहीं है, आवश्यकता नहीं है। तो नीड का मतलब होता है ज़रूरत होना या आवश्यकता होना, तो यहाँ पर आपको लगा देना है need. 32, I think it rain today, may का यूज़ करिए, I think it may rain today, possibility बताई जा रही है, मुझे लगता है आज बारिश हो सकती है, तो पॉसिबिलिटी के लिए मे का यूज़ करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो याद रखिएगा पॉसिबिलिटी के लिए मे का यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पर आपको मे का यूज़ करना है। केन और कुड का यूज़ हम एबिलिटी के लिए करते हैं, रिक्वेस्ट के लिए भी करते हैं, ठीक है, तो मे राइट आंसर है यहाँ पर।
अब देखेंगे 33, I have spare book, तो राइट आंसर आएगा आपका नो। 33 का no, I have no spare book, ठीक है। एनी और सम बिल्कुल नहीं आएगा, एनी का यूज इंटेरोगेटिव और नेगेटिव में करते हैं, और सम भी यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि सम के साथ प्लूरल वर्ड आता है। अगर काउंटेबल नाउन है तो प्लूरल होता है, तो बुक तो भाई काउंटेबल नाउन है तो बुक लिखा है, बुक्स नहीं लिखा, इसलिए यहाँ पर नो राइट आंसर है। अब देखते हैं हम 34, English is in many countries spoken, right answer होगा, ये पैसिव वॉइस है। English is spoken in many countries, ठीक है। स्पीकिंग यूज़ नहीं करिएगा, ये एक्टिव वॉइस नहीं है, ये पैसिव वॉइस है क्योंकि इंग्लिश सब्जेक्ट नहीं है, इंग्लिश ऑब्जेक्ट है। English is spoken in many countries, English कई देशों में बोली जाती है, तो बोली जाती है मतलब पैसिव वॉइस, तो V3 आपको यूज़ करना है जो कि स्पोकन है। चलिए अब देखते हैं हम 35, have you complain against me, यहाँ पे एनी लगा दीजिए। Have you any complain against me, अभी रिसेंटली मैंने आपको बताया है कि इंटेरोगेटिव सेंटेंस और निगेटिव सेंटेंस में एनी का यूज़ होता है, इसलिए राइट आंसर हमारा एनी आएगा। Have you any complain against me, sentence interrogative है, तो इस पॉइंट को भी आप नोट कर लीजिएगा कि इंटेरोगेटिव और निगेटिव सेंटेंस में आपको एनी का यूज़ करना होता है, इसलिए इस सेंटेंस में एनी राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं हम 36 की तरफ। 36 I don't like of them, तो 36 का जो राइट आंसर होगा वो होगा आइदर। जी हाँ, क्योंकि सेंटेंस निगेटिव है, I don't like either of them मतलब मैं उन दोनों में से किसी को भी पसंद नहीं करता हूँ। नाइदर के साथ नॉट नहीं आता है क्योंकि नाइदर वाले सेंटेंस में नॉट नहीं होता है, क्योंकि नाइदर में not already included होता है, इसलिए नाइदर के साथ अलग से नॉट नहीं लगता है। नाइदर खुद अपने आप में एक निगेटिव मीनिंग रखता है, लेकिन इस सेंटेंस में आइदर बिल्कुल सही आंसर है। आ जाते हैं हम 37 पे, every student wear school uniform, तो 37 का राइट आंसर होगा शुड. हर एक स्टूडेंट को यूनिफॉर्म पहनना चाहिए, should right answer है। 38, the post office is the street from the grocery store, तो 38 का जो राइट आंसर आएगा अक्रॉस आएगा, across, the post office is across the street from the grocery store, across right answer है। 39, Seema bought umbrella, तो 39 का जो राइट आंसर आएगा एन आएगा, क्योंकि अम्ब्रेला के पहले एन का यूज़ करेंगे क्योंकि ये साउंड आपको आ का दिया जा रहा है, ठीक है, जो कि आपका वाउल साउंड है, इसलिए यहाँ पर आपको लगाना होगा एन, अम्ब्रेला के पहले एन आएगा, ठीक है। अब देखते हैं 40, there are not good books on this subject, तो 40 नंबर का जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर एनी आएगा because sentence हमारा निगेटिव है और निगेटिव सेंटेंस में एनी का यूज़ करते हैं। There aren't any books on this subject, any लगा दीजिए कि सेंटेंस निगेटिव है।
41, 5 boys were seated on bench. 41, तो 41 का जो राइट आंसर आएगा वो आएगा आपका ईच। जी हाँ, ईच राइट आंसर है। 5 boys were seated on each bench, मतलब कि प्रत्येक बेंच पर 5-5 लड़के बैठे हुए थे, मतलब हर एक बेंच पर 5-5 लड़के बैठे हुए थे। तो यहाँ पर आपको ईच का यूज़ करना है। 42, the table was by him, तो 42 का राइट आंसर आएगा आपका broken. Passive voice, the table was broken by him, table उसके द्वारा तोड़ी गई थी। तो पैसिव वॉइस में हम V3 का यूज़ करते हैं, ये बात हमने ऑलरेडी जान ली है। तो यहाँ पर आपको ब्रोकन यूज़ करना है, ब्रेक की थर्ड फॉर्म ब्रोकन होती है। अब आगे बढ़ते हैं हम 43 की तरफ। The man the police arrested last night is a big thief, तो 43 का जो राइट आंसर होगा वो आएगा आपका हुम। जी हाँ, the man whom the police arrested last night is a big thief, मतलब कि वे व्यक्ति जिसको पुलिस ने लास्ट नाइट पकड़ा था वो एक बड़ा चोर है। The man whom the police arrested आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको हुम लगा देना है। अब देखते हैं 44, she often us in the evening, visit visits, right answer यहाँ पर विजिट्स आएगा, ठीक है। ऑफ्टन है, she often visits मतलब अक्सर, इन the evening मतलब कि वे अक्सर इवनिंग में आती है, विजिट करती है, ठीक है। तो यहाँ पे विजिट्स लगा दीजिए, सब्जेक्ट सिंगुलर है इसलिए एस लगेगा। लास्ट वाला देख लीजिए 45 का, the class was busy with the project, तो यहाँ पर आपको यूज़ करना है whole. The whole class was busy with the project, तो सम नहीं आएगा, ऑल नहीं आएगा, यहाँ आएगा आपका होल, ठीक है, क्योंकि दा के बाद होल लगेगा, ठीक है। राइट आंसर हमारा होल है। तो इस तरह से आज हमने 45 तक पूरे फिलअप्स को कवर कर लिया है, जो कि हमारी Class 11th के इंग्लिश क्वेश्चन बैंक English grammar थी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये सारी ग्रामर आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्द ही हम नेक्स्ट पार्ट लेकर आएंगे जिसमें हम do as directed को कवर करेंगे। इसके अलावा 100% आपके इंग्लिश क्वेश्चन बैंक का सॉल्यूशन हमारे चैनल के जरिए से प्रोवाइड कराया जाएगा। बस आप कमेंट्स करके बताइए कि आपको नेक्स्ट पार्ट कब चाहिए, और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर भी कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.